Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है तो Sociology का हम पेपर लेके आए हैं जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता है कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है, समझाइए या फिर स्पष्ट कीजिए कि जो समाजशास्त्र है वो वास्तव में ये विज्ञान है, ये बता दो। आप ये आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा कि समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति के पक्ष में तर्क दीजिए कि वैज्ञानिक प्रवृत्ति के मतलब कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है, ये बता दो हमें, किस प्रकार से आप बताओगे, इस प्रकार का क्वेश्चन आता है। आप इस वीडियो को बस लास्ट तक देख लेना, सुन लेना, बस आपको सुना रहा हूं, आप सुन लोगे एक बार में याद हो जाएगा, जल्दी करने की जरूरत नहीं है। या फिर आप इसको सिंपल तरीके से, मैं इसको शॉर्ट में कैसे बनाऊंगा, क्वेश्चन तो इस प्रकार से लिखा हुआ होगा बहुत बड़ा, लेकिन आप इसको शॉर्ट में कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बता दूंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Paper Hacker यूट्यूब चैनल को। और आपने अभी तक हमारा BA by Paper Hacker, BA by Paper Hacker YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। और टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाना बेटा, टेलीग्राम Paper Hacker, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाना। और वहां सारे इस नोट्सों के, इन लिंकों के नोट्स दे रखे हैं, जाके डाउनलोड कर पाएंगे। और इनके एमसीक्यू क्वेश्चन भी आ रहे हैं, उनकी भी हमने PDF साथ में बना के रखी है। आप सभी लोग ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देंगे। देखो पहला क्वेश्चन है, समाजशास्त्र एक विज्ञान है, विज्ञान है, आपको समझाना है, तो आप कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को। देखो समाजशास्त्र को निश्चित, यहाँ बोला गया है समाजशास्त्र को निश्चय ही एक विज्ञान कहा जा सकता है, मतलब कि निश्चय ही, ये निश्चय है कि इसको विज्ञान कहा जा सकता है, कहा जा सकता है, है नहीं, कहा जा सकता है। समझ रहे हो मेरी बात को, ध्यान से सुनना, आपको याद हो जाएगा कि समाजशास्त्र को निश्चय ही एक विज्ञान कहा जा सकता है। इसका कारण यह है, इसका कारण क्या है कि वो विज्ञान कहा जाता है। अब देखो इसका कारण यह है कि समाजशास्त्र में वे सभी विशेषताएं पाई जाती हैं जो किसी विशेष या फिर जो किसी विषय को विज्ञान बनाने में या बनाने के लिए आवश्यक होती हैं। मतलब क्या, बनाने में या फिर बनाने के लिए आवश्यक होती हैं, कुछ ऐसे उसमें विषय पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसी एक विशेषता पाई जाती है, ऐसे भी कह सकते हैं कि उसको समाजशास्त्र में एक ऐसी विशेषता पाई जाती है या फिर ऐसे विषय पाए जाते हैं जो कुछ ऐसे विषय है, कुछ ऐसे टॉपिक है, ऐसे कह सकते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक पाए जाते हैं जो विज्ञान बनाने के लिए आवश्यक होते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो कौन कौन सी विशेषताएं कौन कौन सी हैं। अब देखो ना, विज्ञान की ये देखो विज्ञान की ये विशेषताएं निम्न प्रकार है, विशेषता या फिर वो टॉपिक, इस प्रकार से भी कह सकते हैं, टॉपिक भी ये है। कौन कौन से हैं, नंबर एक टॉपिक, ज्यादा से ज्यादा सारे टॉपिक लिखने की जरूरत नहीं है, ज्यादा से ज्यादा आप सिर्फ 4 से 5 टॉपिक लिख देना, बस बहुत है। अब देखो यहाँ है वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग, मतलब उसमें वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग किया गया है समाजशास्त्र में, तो विज्ञान में भी होता है, तो इसलिए इसे विज्ञान कहा गया है। यहाँ कह रहा है तथ्यों पर आधारित, कुछ तथ्यों पर आधारित कुछ क्वेश्चन दे जाते हैं उनको, सत्यापनशीलता, इसको याद कर लेना, बाकी इसको छोड़ो, मतलब कुछ आपको याद करना है, 5 ही बताऊंगा, ज्यादा याद मत करो, जो सिंपल तरीके से याद हो जाए। देखो कार्य कारण संबंधों का खोज, उनमें खोजें बता रखी है, ठीक है। और उसके बाद में कह सकते हैं सार्वभौमिकता, के ऊपर बता रखा है, ठीक है, और पूर्व जो पूर्व अनुमान क्षमता होती है उसके बाद में बारे में बता रखा है। तो ये चार से पांच आप याद कर लेना, चार से पांच जो भी आपको अच्छा लगे, सिंपल लगे, उसे चार से पांच कर लेना। हो सके तो आप इसमें जो भी दिल करे आपका, इसको भी आप तैयार टिक लगा लो, चाहे जो लगे, जैसे कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण के बारे में उसमें दे रखा होता है, तो आपको जो अच्छा लगे उसको टॉपिक को पांच, चार से पांच बस उसकी विशेषताएं याद कर लेना, बस जो आपको मैंने दे रखा है पॉइंट पॉइंट, ठीक है। अब उसके बाद में नेक्स्ट हम क्या डालेंगे, देखो ऐसे करेंगे, जब किसी, देखो जब किसी भी क्षेत्र में व्यवस्थित क्रमबद्ध रूप से ये तथ्यों का अध्ययन करके निष्कर्ष निकाला जाता है, मतलब कहा जा रहा है कि जब किसी क्षेत्र में व्यक्ति जो कह सकते हैं व्यवस्थित क्रमबद्ध रूप से तथ्यों का अध्ययन किया जाए, मतलब कि पहले ये हुआ, उसके बाद फिर ये हुआ था, फिर ये हुआ था, फिर ये आता है, फिर ये आता है, ऐसा कुछ मतलब कुछ हमारी घटनाएं घटी हैं, ठीक है, मान लो वो पहले ये हुई, उसके बाद में ऐसा हुआ था, तो उसमें क्या क्रमबद्ध की बात की जा रही है, कुछ व्यवस्थित कह रहा है व्यवस्थित क्रमबद्ध के रूप में अध्ययन किया जाता है तथ्यों का, ठीक है, निष्कर्ष निकाला जाता है, करके निष्कर्ष निकाला जाता है, तो विज्ञान का जन्म होता है। तो क्या होता है, तब विज्ञान का जन्म होता है। और उसके बाद बोला गया है विज्ञान के अनिवार्य तत्वों के आधार पर समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में प्रमाणित किया जा सकता है, कि विज्ञान के विज्ञान के अनिवार्य तत्व हैं उनके आधार पर समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में रूप में क्या किया जा सकता है, तो आप कहोगे प्रमाणित किया जा सकता है। यहां बोला गया है समाजशास्त्र एक विज्ञान है क्योंकि, अब ये विज्ञान क्यों है समाजशास्त्र, अब मैं आपको बताता हूं, इसका भी रीजन है। अब देखो पॉइंट दे रखा है पहला, क्यों है, क्योंकि नंबर एक समाजशास्त्र तथ्यों पर आधारित है, बिल्कुल सही है, समाजशास्त्र तथ्यों पर आधारित है, आधारित है इसलिए वो विज्ञान है। नंबर दो उसका क्या कारण है, भौतिक विज्ञान की तरह समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है। भौतिक विज्ञान के तरह ही जो समाजशास्त्र है वो वैज्ञानिक पद्धतियों पर आधारित है। दूसरा तीसरा पॉइंट देखो, समाजशास्त्रीय सामान्यीकरणों का सत्यापन संभव है। चौथा पॉइंट डालेंगे, सब सारे पॉइंट याद करने की जरूरत नहीं है, यहाँ कितने दे रखे हैं पॉइंट देख लो, यहाँ सात पॉइंट दे रखे हैं, ज्यादा से ज्यादा पांच पॉइंट याद कर लो, बहुत हो गए। ये शॉर्ट में क्वेश्चन पूछता है, लॉन्ग में नहीं पूछेगा। उसके बाद में है समाजशास्त्रीय अध्ययन में वस्तुनिष्ठता होती है, बिल्कुल सही, एक याद करो। उसके बाद में बोला गया है समाजशास्त्र कार्य कारण संबंधों की व्याख्या करता है, जो कार्य कारण जो संबंध होते हैं उनकी व्याख्या करता है समाजशास्त्र। उसके बाद में यहाँ देखो क्या है, समाजशास्त्र समावीकरण सार्वभौमिक होते हैं। उसके बाद समाजशास्त्र भविष्यवाणी करता है, समाजशास्त्र भविष्यवाणी करता है कि ये होने वाला है, ऐसा हो सकता है ये, तो समाजशास्त्र भविष्यवाणी करता है। तो यहाँ आपको समझ में आ गया। तो ये हमारे टॉपिक थे, आपको इस, इसको नोट्स हमका मिल जाएगा, नोट्स भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, टेलीग्राम पर चले जाइए, टेलीग्राम पर इस लिंक का दे रखा है, जाके आप डाउनलोड कर पाएंगे टेलीग्राम को अच्छी तरीके से। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देंगे। Thank you for watching this video, bye bye, love you. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना।